हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग देखने वाले हैं एक्सरसाइज 9.5 से क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन है यूजिंग, ये दिया हुआ है फाइंड, ठीक है। ये क्या दिया हुआ है? ये एक आइडेंटिटी है ना, इस आइडेंटिटी का यूज करके फाइंड करना है इसका स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर। कुछ क्वेश्चंस हैं ना। तो अभी तक आप जो पढ़े थे वो आपने आइडेंटिटी ये पढ़ा था कि एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी, वो होता है A square minus B square. तो आप सोच रहे होंगे यहां पर तो उल्टा लिखा हुआ है, है ना। तो बेटा इसकी जगह हम ये लिख सकते हैं, ठीक है, और इसकी जगह ये लिख सकते हैं। ये दोनों एक दूसरे के लिए आइडेंटिटी है। बात समझ रहे हो? बीच में इक्वल का सिंबल लगा है ना, इक्वल का सिंबल लगा है तो मतलब दोनों तरफ के चीजें जो है वो सेम हैं। इसकी जगह हम ये लिख दें या इसकी जगह ये लिख दें, जैसा हमारा क्वेश्चन होगा उसी तरीके से हम इसको यूज करेंगे, ठीक है। तो आइडेंटिटी हमारा ये भी है और आइडेंटिटी ये भी है। Left hand side right hand side से फर्क नहीं पड़ता। यानी यहां पर ये जो दिया हुआ है वो इस फॉर्म में दिया हुआ है, अब जो आंसर मिलेगा वो इस फॉर्म से मिलेगा, ठीक है। स्क्वायर के फॉर्म में दिया हुआ है ना क्वेश्चन दोनों जगह। ए क्या हो जाएगा 51, बी क्या हो जाएगा 49, ठीक। तो अब A square minus B square को हम क्या लिख सकते हैं, A plus B A minus B. वैसे ही इसको हम क्या लिख सकते हैं, 41 स्क्वायर माइनस 49 स्क्वायर। तो एक ब्रैकेट में हम लिख सकते हैं, जैसे ए है, ए का हमने 51 माना है, ए 51, बी है 49, प्लस है तो प्लस, और बी कितना है हमारा, देखिए बी स्क्वायर की जगह क्या है 49 स्क्वायर, तो बी की जगह हम लिखेंगे 49। एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे में ए माइनस बी, तो दूसरे में क्या लिखेंगे ए माइनस बी, यानी 51 माइनस 49। बस इसी को सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा 100। और यहाँ बीच में बेटा कौन सा सिंबल है, कुछ नहीं है, तो अब जब ब्रैकेट खोल ही रहे हो तो सिंबल तो पता होना चाहिए ना। तो यहाँ दोनों के बीच में कुछ नहीं है तो मल्टीप्लाई होता है। 51 में से 49 गया तो 2, मल्टीप्लाई कहाँ से आया, यहाँ पर है मल्टीप्लाई दो ब्रैकेटों के बीच में। अब 100 टू जा 200, बस कितना सिंपल है। वैसे इसको करने जाओगे तो इसका स्क्वायर निकालो, फिर इसका स्क्वायर निकालो, फिर माइनस करो ना। आइडेंटिटी से कितना आसानी से आ गया। आइए ये वाला सॉल्व कर लेते हैं, सेकंड वाला। इसमें भी सेम काम ही करना है, ये ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा। तो एक ब्रैकेट में ए प्लस बी यानी 1.02 प्लस बी तो ये है 0.98, और दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी यानी 1.02 माइनस हो जाएगा 0.98।
है ना, ये ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, तो A plus B minus B. चलिए ऐड कर दो। अब ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा शायद। देखो वन पॉइंट जीरो टू, इसमें ऐड करेंगे zero point nine eight, eight और टू टेन हो जाएगा, टेन का जीरो कैरी वन, नाइन और वन कैरी था तो ये भी टेन हो गया, फिर कैरी वन आ गया, पॉइंट नीचे पॉइंट और वन कैरी और वन ये टू, और टू पॉइंट जीरो जीरो मतलब क्या हुआ, अब पॉइंट के बाद अगर जीरो जीरो है तो उस जीरो का और पॉइंट का कोई वैल्यू ही नहीं है, तो ये तो टू ही हुआ, इंटू यहाँ पर जो इंटू है वो वाला। अब इसमें माइनस करो तो वन पॉइंट जीरो टू में से माइनस करेंगे जीरो पॉइंट नाइन एट, तो कितना आएगा, टू में से एट जाएगा नहीं, कैरी ले जाएंगे तो ट्वेल्व में से एट हो जाएगा हमारा फोर, ट्वेल्व में से एट गया तो। अब यहाँ टेन हुआ था कैरी लेने पर, वन कैरी और चला गया था तो यहाँ नाइन बचा, और नाइन में से नाइन गया तो जीरो। अब यह तो कैरी ही चला गया तो बचा क्या गया, बस यहाँ पॉइंट बच गया, यहाँ कुछ नहीं बचा तो zero. Zero point zero four into zero point zero four, अब मल्टीप्लाई कर दो, टू फोर जा एट, पॉइंट कितने डिजिट पे लगेगा, यहाँ तो पॉइंट है नहीं, यहीं पर है और दो डिजिट के बाद है, तो पॉइंट भी जो आएगा वो दो डिजिट के बाद लगेगा, एक एट हो गया एक जीरो, तब जाके पॉइंट लगेगा, और पॉइंट किनारे नहीं रहता इसलिए एक जीरो और लगा देंगे, ठीक है। ये इसका आंसर है। देखो पॉइंट जीरो है, पॉइंट है जीरो ही, जीरो जीरो है ना, तो नंबर में मल्टीप्लाई कर दो, पॉइंट को हम बाद में देख लेंगे, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं। आइए देख लेते हैं, आइए देखते हैं थर्ड पार्ट। अब थर्ड पार्ट में भी ये वाला ए हो जाएगा और दूसरा वाला क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ए की जगह ये है, बी की जगह ये है, तो डायरेक्टली लिख देंगे A plus B A minus B, यानी एक ब्रैकेट में रहेगा one fifty three plus one hundred forty seven, ए की जगह ये बी की जगह, और दूसरे ब्रैकेट में वन हंड्रेड फिफ्टी थ्री और माइनस वन हंड्रेड फोर्टी सेवन ना। एक चीज यहाँ पे ध्यान रखना कि बीच में माइनस का सिंबल होना चाहिए तभी ये फार्मूला लगेगा, अगर प्लस रहेगा तो मत लगा देना गलती से। अब ऐड कर दो, ऐड करके कितना हो जाएगा, सेवन और थ्री जीरो, फाइव और फोर नाइन और वन कैरी था टेन, वन और वन टू और वन कैरी थ्री हंड्रेड, बीच में मल्टीप्लाई का सिंबल है। यहाँ पर फिफ्टी थ्री में से फोर्टी सेवन जाएगा तो सिक्स ना, यहाँ पर आया हमारा सिक्स, मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स थ्री जा एटीन, जीरो कितना है दो, एटीन हंड्रेड, ये इसका आंसर आएगा। आइए इसे फोर्थ पार्ट देखते हैं। यहाँ पर भी वही करेंगे, ये ए हो जाएगा ये बी हो जाएगा, तो एक ब्रैकेट में ए प्लस बी यानी twelve point one plus seven point nine, दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी यानी twelve point one minus seven point nine, एक में प्लस एक में माइनस। चलिए प्लस करते हैं, क्या क्या है, ट्वेल्व पॉइंट वन, उसमें ऐड करेंगे सेवन पॉइंट नाइन, नाइन और वन टेन, पॉइंट के नीचे पॉइंट, एक कैरी आया है, सेवन और टू नाइन और वन कैरी था तो टेन, और फिर वन कैरी आ गया तो टू, यानी ट्वेंटी आ गया ना। और ये पॉइंट के बाद जीरो है तो पॉइंट और जीरो का कोई मतलब ही नहीं है। अगर पॉइंट ही है और पॉइंट के बाद केवल जीरो ही है तो इस पॉइंट और जीरो का कोई मतलब नहीं, ये ट्वेंटी ही है। मल्टीप्लाई है बीच में तो मल्टीप्लाई है। अब वहाँ सब्ट्रैक्ट कर दो, ट्वेल्व पॉइंट वन में से माइनस करेंगे सेवन पॉइंट नाइन, इलेवन हो जाएगा, इलेवन में से नाइन गया तो टू, माइनस पॉइंट के नीचे पॉइंट, यहाँ बचा वन तो फिर इलेवन हो गया, और इलेवन में सेवन गया तो फोर, ये हो जाएगा फोर पॉइंट टू। मल्टीप्लाई करके आंसर लिख दो। अब देखो मल्टीप्लाई यहाँ कैसे करोगे, अब छोटे बच्चों की तरह मत करने लग जाना, कर सकते हो रफ में, वैसे भी सीखो डायरेक्ट। अब इसको मल्टीप्लाई अगर करना है तो जीरो को तो पहले इग्नोर करो और पॉइंट को भी इग्नोर करो, ठीक है। तो पहले आप टू से इसे मल्टीप्लाई करो, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, वैसे भी फोर्टी टू टू जा एटी फोर होता है। अब एक जीरो भी तो है ना, तो यहाँ क्या लगा देंगे, जीरो, ठीक है। बचा पॉइंट, पॉइंट कहाँ लगाएंगे, एक डिजिट बाद है ना, तो एक डिजिट बाद पॉइंट लगाएंगे यहाँ पर, यहाँ पर एक डिजिट बाद पॉइंट लगा देंगे। अब पॉइंट के बाद जीरो ही है तो कोई मतलब ही नहीं है, वो तो एटी फोर ही हुआ, ठीक है। अलग से भी आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, वैसे आपको समझ में आया होगा। ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना है ना, जीरो हम बाद में लगा देंगे, पहले टू से ही मल्टीप्लाई कर दो ना, फिर उसके बाद पॉइंट एक डिजिट बाद है, एक डिजिट बाद पॉइंट लगा दो। ये सब डायरेक्ट मल्टीप्लाई भी आपको सीखना चाहिए। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट। तब तक के लिए जय हिंद।